तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आज हम सीखने वाले हैं photoshop के फाइल मेनू के बारे में। पिछले वीडियो में हमने लेयर के बारे में सीखा था, तो आज हम फाइल मेनू के बारे में सीखेंगे। तो फाइल मेनू किसे कहते हैं? तो फाइल मेनू ये जो ऊपर लास्ट कॉर्नर में आपको दिख रहा है, इसे हम फाइल मेनू कहते हैं। इसमें जितने भी ऑप्शन है इसके बारे में आज हम सीखने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वरना आपको समझ में नहीं आएगा। आपको मैं जितने भी इंपॉर्टेंट टूल्स है उनके बारे में यहाँ पर बताऊंगा, ये आपको आगे photoshop में बहुत सी हेल्प करेगी। तो हमारा फर्स्ट नंबर पे आता है दोस्तों न्यू। फाइल मेनू में सबसे पहले हमारे पास न्यू का ऑप्शन आता है, जिसके अंदर हम photoshop में नया पेज ले सकते हैं। इसके लिए हमारे पास कंट्रोल एन शॉर्टकट होता है। ओके, यहाँ पर जैसे कि लिखाई भी दिया है, इस पर हम अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम new file ले सकते हैं दोस्तों। उसके बाद हमारे पास आता है दोस्तों open option. इसका शॉर्टकट की कंट्रोल ओ होता है। इसके नाम से इसका काम पता चलता है दोस्तों। photoshop के अंदर कोई भी फाइल open करने के लिए हमें इस टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर क्लिक किया तो फाइल open हो गई और यहाँ से हम फाइल ले सकते हैं, सिलेक्ट करके open कर सकते हैं। ओके, फिर उसके बाद दोस्तों ब्राउज का ऑप्शन आता है। यहाँ पर जैसे कि आपको दिख रहा होगा, जिसकी मदद से हम photoshop के अंदर ब्राउज को open करके देख सकते हैं कि हमारे पास कितने फोल्डर है और उनमें कितना मैटर है। ये सेम open की तरह काम करता है दोस्तों। एक दो तीन, ये सारे के सारे सेम टू सेम काम करते हैं दोस्तों। ये भी open रिसेंट, open रिसेंट में थोड़ा अलग होता है दोस्तों, उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। open एज के बारे में बता देता हूँ। open एज जिसके अंदर हम वो फाइल देख सकते हैं जो हमें थोड़ी देर पहले open थी, उसकी शॉर्टकट कमांड होती है अल्टर कंट्रोल ओ। ओके, और उसके बाद आता है दोस्तों open रिसेंट। यहां पर दिखाई दे रहा है आपको open रिसेंट में दोस्तों जो भी हमने रिसेंट में जिस भी फाइल पे हमने काम किया है वो सारी फाइल यहाँ पर हमको दिखाई देगी। आपने जो भी रिसेंट में फोटो एडिट किए होंगे वो सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर फाइल के नेम यहाँ पर दिखाई देंगे। आप यहाँ से वो फाइल फिर से open करके उस पर काम कर सकते हो दोस्तों। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आता है दोस्तों क्लोज का, जिसकी शॉर्टकट कमांड होती है डब्लू, कंट्रोल डब्लू। जिस तरह नाम से शो कर रहा है कि अगर हम photoshop में कोई भी फाइल open करते हैं तो उसको हम यहाँ से क्लोज कर सकते हैं, मतलब उस फाइल को बंद कर सकते हैं। ओके, फिर ये बाकी ऑप्शन तो इतने कुछ काम के नहीं है। उसके बाद आता है दोस्तों save.
ओके, जिसकी मदद से हम कोई भी फाइल को सेव कर सकते हैं। इसकी शॉर्टकट कमांड हमारे पास कंट्रोल एस होती है। इस ऑप्शन की मदद से हम अपनी बनाई हुई फाइल को सुरक्षित कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर सेव पर क्लिक किया और यहाँ पर आपको जिस भी फॉर्मेट में सेव करना है आप यहाँ से सेव कर सकते हो। यहाँ पर जेपीजी फाइल का भी एक दिया है, देखिए इसमें, और ये पीएनजी, ये दोनों हमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको बाद में फिर से इस फाइल पे काम करना है तो आप पीएसडी भी सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, उसके बाद आता है दोस्तों सेव एज। देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। हम्म, अब हमारे पास सेव एज का ऑप्शन आता है जिसके अंदर हम उस फाइल का नाम चेंज कर सकते हैं जो हमने पहले सेव कर रखी थी। अगर आपने कोई भी सेव की है, कोई भी फाइल सेव की है तो उसका नाम अपने पसंद से आप यहाँ पर जाके चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैं इस पे क्लिक किया, यहाँ पर मुझे ये, यहाँ पर मुझे जिस फाइल का नाम चेंज करना है आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। ओके, उसके बाद आता है दोस्तों हमारे पास ऑप्शन रिवर्ट का। तो रिवर्ट का शॉर्टकट की होता है एफ ट्वेल्व। अगर आप photoshop में न्यू पेज में कोई भी काम कर रहे हो और उसके बाद उस फाइल को सेव कर देते हो तो उसके बाद आप उसी फाइल में कुछ भी चेंज कर, करते हो तो उसको हटाने के लिए हम रिवर्ट का ऑप्शन का यूज करते हैं। इस ऑप्शन की मदद से हम उस काम को रिमूव कर सकते हैं जो हमने फाइल को सेव करने के बाद किया था। ओके, जैसे कि मैं आप यहाँ पर देखिए, मैं एक यहाँ पर एग्जांपल बताता हूँ। इसको हमने ऐसा पेंट कर दिया, ठीक है, कुछ भी कर लेते हैं, चलो इसमें हमने ऐसा पेंट कर दिया और हमने इसको अगर सेव कर दिया तो आप रिवर्ट में जाके यहाँ पर, यहाँ पर रिवर्ट पे क्लिक करेंगे, देखिए क्लीन हो गया, मतलब आपकी फाइल जैसी थी वैसे आप उसको रिटर्न में काम कर सकते हो। उसके बाद हमारे पास आता है दोस्तों एक्सपर्ट का ऑप्शन। ओके, जिस तरह हमारे पास पहले उसके बाद इंपोर्ट का ऑप्शन आएगा, उसी तरह हम एक्सपर्ट के ऑप्शन पे भी काम करेंगे। इस ऑप्शन से हम फाइल को photoshop में अंदर ले आ सकते हैं। जैसे open का काम होता है उसी तरह से इसका भी काम होता है। यहाँ पर एक्सपर्ट एज करेंगे तो यहाँ से आप कंप्यूटर में यहाँ से फाइल ले सकते हो। यहाँ पर साइज वगैरह चेंज करके दूसरी फाइल यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। ओके, अब आता है दोस्तों इंपोर्ट। ये बाकी की फाइल तो कुछ काम की नहीं है, तो हम सीधे जाएंगे इंपोर्ट पे। फाइल मेनू में इंपोर्ट ऑप्शन के अंदर हम कोई भी फाइल photoshop के अंदर इंपोर्ट कर सकते हैं। आप कोई भी फाइल कोरल ड्रॉ में रखी हो या फाइल कोई भी फाइल हो, आप यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हो दोस्तों।
उसके बाद आता है दोस्तों फाइल इन्फो, ओके, जिसके अंदर हम फाइल की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं जो हमने open कर रखी है। इसके अंदर हम फाइल की लोकेशन देख सकते हैं। जैसे कि अभी मैंने ये फोटो open कर रखा है, यहाँ से लॉक हटा देता हूँ ये फोटो। अगर इसकी हमें जानकारी लेनी है ये कब क्लिक किया था और क्या-क्या कौन सी तारीख को क्लिक किया था, तो आप यहाँ पर जाके यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ सूरज राजपूत नाम आया है, इसके कैमरे से हमने ये फोटो क्लिक की थी, कब की थी, यहाँ पर डेट भी दिखाई दे रही है, एडिट की ये डेट है, ये मॉडिफिकेशन डेट ये है और एक क्लिक की डेट ये है। तो दोस्तों इस तरह प्रकार से हम यहाँ पर इसकी जानकारी ले सकते हैं। ओके, अब नेक्स्ट option आता है दोस्तों लास्ट वाला हमारे पास प्रिंट का। अभी प्रिंट का नाम सुनते हैं आप तो समझ गए होंगे कि ये किस काम से काम आता है हमको। प्रिंटर जो प्रिंटर कनेक्ट करके हम इस फोटो की प्रिंट निकालने के लिए यहाँ पर साइज वगैरह सिलेक्ट करके इसकी प्रिंट निकालने के लिए ये प्रिंट का option यहाँ पर आपको दिया गया है। और उसके बाद लास्ट में आता है दोस्तों एग्जिट का option. यहाँ पर आपको इस सारी ये सारे option की यहाँ पर शॉर्टकट दी गई है, आप एक बार रीड कर लीजिएगा। तो यहाँ पर एग्जिट का option आया है दोस्तों। अगर आपने कोई भी फाइल open कर रखी है जैसे एक्सेल, पेंट और photoshop या फिर कोरल ड्रॉ, इटिस, इस फाइल से बाहर आने के लिए हम एग्जिट का option चूज करते हैं। जिस तरह आपने देखा होगा कि कई बार हम रेलवे स्टेशन पर जाते हैं तो कई गेट पर लिखा होता है एग्जिट, मतलब अगर आप स्टेशन से बाहर आना चाहते हो तो यहाँ से आ सकते हो। उसी तरह से photoshop से अगर आपको बाहर आना है तो आप यहाँ से आ सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों मुझे यकीन है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। आज हमने क्या सीखा दोस्तों, आज हमने सीखा फाइल मेन्यू के बारे में। ओके, अगले लेसन में हम कुछ अलग सीखेंगे दोस्तों। आप सिर्फ वीडियो देखिए, क्लास थ्री था, अब क्लास फोर में हम मेनू बार के बारे में सीखेंगे और उसके बाद हम टूल बार के बारे में सीखेंगे दोस्तों। तो आज की वीडियो में इतना ही। यकीन है, मुझे यकीन है दोस्तों कि आपको वीडियो समझ में आया होगा और आप एक बार वापस इस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको टोटल समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों लास्ट में एक ही बात कहना चाहता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए थोड़ा। आप सपोर्ट करोगे तो मैं भी मोटिवेट होऊंगा और मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाऊंगा। हमें पूरा लेसन क्लियर करना है दोस्तों photoshop का। मैं लास्ट तक आपको टोटल photoshop सिखाने वाला हूँ, लेकिन जैसा रिस्पांस मुझे चाहिए वैसा रिस्पांस मिल नहीं रहा है दोस्तों। तो बस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट लाइक कीजिए, बाकी कुछ नहीं। ओके, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।